नमस्कार दोस्तों, आज मैं LIC के एक बेस्ट इंश्योरेंस प्लान के फायदे के बारे में आपको बताने जा रहा हूं, जिसका नाम है जीवन आनंद और इसका टेबल नंबर 815 है। दोस्तों, यह LIC का एकमात्र ऐसा प्लान है जिसे हम दो बार बीमा की रकम ले सकते हैं, यानी कि यह डबल फायदे वाला प्लान है। और LIC का स्लोगन जिंदगी के साथ भी और जिंदगी के बाद भी इस प्लान पर बिल्कुल सूट करता है, क्योंकि इस प्लान में LIC आपको पहली बार इस प्लान की अवधि पूरा होने पर मैच्योरिटी की रकम आपको बीमा धन बोनस और फाइनल बोनस के साथ देती है। और क्योंकि जीवन का दूसरा सच मृत्यु है, हम सबको एक ना एक दिन दुनिया से जाना है, तो जब भी बाद में बीमा धारक की कभी मृत्यु होगी तो उसके नॉमिनी को दोबारा से बीमा की रकम गारंटेड इस प्लान में मिलेगी। तो इस प्रकार से इस प्लान में एक बार जीवन के साथ पैसा मिलता है और दोबारा जिंदगी के बाद पैसा मिलता है। तो आइए जानते हैं इसके कुछ अन्य पहलुओं पर इसके नजर डाल लेते हैं। उसके बाद हम जानेंगे कि किस प्रकार यह टर्म इंश्योरेंस से भी बेहतर प्लान है। तो चलिए शुरू करते हैं। इस प्लान में प्रवेश की न्यूनतम आयु 18 वर्ष है और अधिकतम आयु 50 वर्ष है। प्रीमियम का भुगतान आप ईयरली, हाफ ईयरली और क्वार्टरली और मंथली में भी कर सकते हैं। पॉलिसी की अवधि यानी कि टर्म 15 वर्ष से लेकर 35 वर्ष है। बीमा राशि आप कम से कम 1 लाख का बीमा ले सकते हैं और अधिकतम की कोई सीमा नहीं है। आप अपनी इनकम के हिसाब से इसे ले सकते हैं। दोस्तों, इस प्लान में प्रीमियम भुगतान विधि में यदि आप वार्षिक किस्त का भुगतान करते हैं तो आपको 2% का डिस्काउंट भी मिलता है और यदि छमाही किस्त में लेते हैं तो आपको इसमें 1% का डिस्काउंट मिलेगा। क्वार्टरली और मंथली में इसमें डिस्काउंट नहीं मिलता है। और अन्य पॉलिसी के तरह इस प्लान में भी आप 3 साल के बाद लोन ले सकते हैं। 3 साल के बाद ही सरेंडर की सुविधा भी इस प्लान में उपलब्ध है, लेकिन मैं आपको इसे बीच में ही सरेंडर करने की सलाह नहीं दूंगा क्योंकि इससे बीमा धारक का नुकसान ही होता है। लेकिन फिर भी किसी मजबूरी की परिस्थिति में आप LIC से लोन लेकर अपना काम चला सकते हैं, क्योंकि सरेंडर में मिलने वाली राशि और लोन में मिलने वाली राशि में ज़्यादा फर्क नहीं होता है और इससे आपकी पॉलिसी भी चलती रहती है और आपका काम भी चल जाता है।
दोस्तों, पॉलिसी की अवधि के पूरा होने के समय परिपक्वता बीमा राशि बीमा धारक को दे दी जाती है, जो कि बीमा राशि प्लस साधारण प्रतिवर्ती बोनस प्लस अंतिम अतिरिक्त बोनस एफएबी के बराबर होगी। और इसके अलावा परिपक्वता के बाद किसी भी समय पॉलिसी धारक की मृत्यु होने पर नॉमिनी को बीमा राशि के बराबर मृत्यु दावा राशि दे दी जाएगी। और यदि बीमा धारक ईश्वर की कृपा से 100 वर्ष तक जीवित रह जाता है तो उसे दोबारा से बीमा राशि का भुगतान कर दिया जाता है। अब मृत्यु लाभ के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों, यदि बीमा धारक की पॉलिसी अवधि के अंदर ही मृत्यु हो जाती है तो प्रीमियम उसी समय बंद हो जाते हैं और नॉमिनी को बीमा राशि का 125% और मृत्यु के समय तक निहित साधारण प्रतिवर्ती बोनस और अंतिम अतिरिक्त बोनस सब मिलाकर दे दिया जाता है। अब टैक्स बेनिफिट देख लेते हैं। इस प्लान में आयकर अधिनियम की धारा 80 सी के तहत प्रीमियम भुगतान के लिए टैक्स बेनिफिट भी मिलता है और इसके अलावा मैच्योरिटी या मृत्यु के समय मिलने वाली राशि पर कोई भी टैक्स नहीं देना होता। अब एक उदाहरण से इस प्लान को समझ लेते हैं। राहुल की उम्र अभी 25 वर्ष है और राहुल ने इस प्लान को 21 वर्ष के लिए 10 लाख की बीमा राशि के लिए ले लिया है। इस प्लान में उन्हें 21 वर्ष के बाद मैच्योरिटी के रूप में बीमा धन, बोनस और फाइनल एडिशन बोनस को मिलाकर कुल इक्कीस लाख उनतीस हजार राहुल को मिलेंगे और इसके बाद भी 10 लाख का बीमा पूरी जिंदगी के लिए फ्री में चलता रहेगा और उसके बाद कभी भी मृत्यु की स्थिति में नॉमिनी को 10 लाख रुपए मिलेंगे। और इन सब के लिए राहुल को 21 वर्ष में लगभग ग्यारह लाख इक्कीस हजार नौ सौ तीन रुपए जमा करने होंगे और इसके लिए ईयरली प्रीमियम पहले वर्ष चौवन हजार पाँच सौ तिरतालीस रुपये या हाफ ईयरली प्रीमियम सत्ताईस हजार पाँच सौ इकसठ रुपये या क्वार्टरली प्रीमियम तेरह हजार नौ सौ पच्चीस रुपये या फिर मंथली की आसान किस्त के रूप में छियालीस सौ बयालीस रुपये देने होंगे। और इसके बाद अगले वर्ष से प्रतिवर्ष किस्त थोड़ी कम हो जाएगी। राहुल को तिरपन हजार तीन सौ अड़सठ रुपये ईयरली या फिर छब्बीस हजार नौ सौ सतासठ रुपये हाफ ईयरली या फिर तेरह हजार छः सौ पच्चीस रुपये क्वार्टरली और या फिर मंथली में पैंतालीस सौ बयालीस रुपये देने होंगे, जिसे प्रतिदिन की बचत के हिसाब से देखें तो एक सौ छियालीस रुपये प्रतिदिन बैठता है। हालांकि एलआईसी प्रतिदिन प्रीमियम नहीं लेती है।
इस पॉलिसी के दूसरे पहलू को यदि देखें तो मैच्योरिटी से पहले यदि बीमा धारक की मृत्यु हो जाती है तो नॉर्मल डेथ के केस में बारह लाख पचास हजार रुपये प्लस बोनस मिलेगा और एक्सीडेंटल डेथ केस में दस लाख रुपए अलग से मिलेंगे। और अंत में जान लेते हैं कि यह प्लान टर्म इंश्योरेंस से बेहतर कैसे है। दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि हम काफी कम पैसे में टर्म इंश्योरेंस प्लान ले सकते हैं, लेकिन इसके साथ ही यह जानना बहुत जरूरी है कि हम जितना ज़्यादा समय के लिए टर्म इंश्योरेंस का प्लान लेते हैं उतना ही प्रीमियम ज़्यादा होता जाता है। यानी कि यदि 25 लाख के टर्म इंश्योरेंस के लिए यदि हम 10 वर्ष का बीमा कराते हैं तो लगभग दस हजार रुपये सालाना प्रीमियम आता है। और यदि हम सेम 25 लाख के लिए 40 वर्ष के लिए बीमा लेते हैं तो प्रीमियम डबल यानी बीस हजार हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात कि हम 80 वर्ष की आयु से ज़्यादा का टर्म इंश्योरेंस लेना अगर चाहें तो हमें नहीं मिलेगा, जबकि जीवन आनंद में 100 वर्ष की आयु तक के लिए बीमा मिलता है। टर्म इंश्योरेंस की अवधि 80 वर्ष की आयु में पूरी हो जाएगी और यदि उसके बाद इक्यासी वर्ष की आयु में बीमा धारक की मृत्यु होती है तो क्योंकि टर्म इंश्योरेंस समाप्त हो चुका होता है, क्लेम नहीं मिलेगा। और यदि जीवन आनंद लिया है तो क्लेम जरूर मिलेगा। और जीवन आनंद में यदि पॉलिसी अवधि में यदि बीमा धारक की एक्सीडेंट में मृत्यु नहीं होती और बीमा धारक पूर्ण रूप से अपंग हो जाता है तो पॉलिसी की आगे की सारी किस्तें माफ हो जाती हैं और बीमा राशि का 10% हर वर्ष अगले 10 साल के लिए बीमा धारक को मिलता रहता है। यह सब टर्म इंश्योरेंस में नहीं मिलता है, बल्कि टर्म इंश्योरेंस में अपंगता की स्थिति में भी किस्त अलग से भरनी होगी, जो कि उस समय शायद आपके लिए संभव ना हो, जिसके कारण इंश्योरेंस कवर भी खत्म हो जाएगा। तो मित्रों, इस प्लान की जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने मित्रों को भी इसका फायदा देना चाहते हैं तो उन्हें भी यह वीडियो जरूर शेयर करें। और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए ऐसे ही नए प्लान की जानकारी के लिए नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब को टच करके सब्सक्राइब अवश्य कर दें। और इसी के साथ धन्यवाद। जय हिंद।